Hello friends, welcome at ekunji channel. Friends, अक्सर हम सब अपने फेस की केयर के लिए कई अलग अलग तरह के प्रोडक्ट्स काम में लेते हैं, लेकिन आज मैं आपके साथ एक ऐसा फेस पैक शेयर कर रही हूँ जो हर तरह की स्किन पर हर मौसम में कंप्लीट skin care का काम करता है। ये फेस पैक बनाने के लिए आपको सिर्फ इतना करना है कि तीन चम्मच बेसन में दो चम्मच संतरे के छिलकों का पाउडर, एक चम्मच दही, एक चम्मच दूध, चार चम्मच gulab jal, एक चम्मच nibu ka ras और एक चुटकी haldi powder अच्छी तरह मिक्स करना है। ये फेस पैक आप अपने फेस पर, नेक पर और चाहे तो पूरी बॉडी पर अप्लाई कर सकते हैं। ये फेस पैक आपके फेस के लिए complete face clean up और complete facial का काम करता है, क्योंकि ये deep cleansing भी करता है, dead skin भी रिमूव करता है, tanning भी दूर करता है, toning भी करता है, स्किन को proper hydration देकर स्मूथ एंड सपल बनाता है, पिगमेंटेशन भी दूर करता है, हर तरह के दाग धब्बे, झाइयां दूर करता है और स्किन टाइटनिंग भी करता है। मतलब ये कि ये फेस पैक अकेला ही complete skin care करता है। जैसा कि मैंने वीडियो के शुरू में कहा था, इसकी एक खास बात ये भी है कि ये हर तरह की स्किन के लिए सूटेबल है, फिर चाहे ड्राई स्किन हो, नॉर्मल स्किन हो या फिर ऑयली स्किन हो। ये देखिए, ये फेस पैक मैंने अच्छी तरह अप्लाई कर लिया है। इसी तरह आपको इसे यूज करना है और फिर 20 मिनट तक इसे फेस पर लगे रहने देना है। तेज हवा या धूप में जानबूझकर इसे जल्दी नहीं सुखाना है, बल्कि इसे 20 मिनट तक अपना काम करने देना है। जब ये फेस पैक सूख जाए तब नॉर्मल टैप वाटर से इसे धो लेना है। सर्दियों में हल्के गर्म पानी से भी धो सकते हैं। उसके बाद ड्राई स्किन और नॉर्मल स्किन वाले थोड़ा सा मॉइस्चराइजर भी अप्लाई कर सकते हैं। ऑयली स्किन वालों को मॉइस्चराइजर अप्लाई करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इस मिरेकुलस फेस पैक को आप अपनी ब्यूटी प्रॉब्लम की इंटेंसिटी के अकॉर्डिंग कितनी बार भी यूज कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, सिर्फ deep cleansing और रेजुविनेशन के लिए आप इसे वीक में एक बार यूज कर सकते हैं, जबकि tanning और पिगमेंटेशन दूर करने के लिए एक दिन छोड़कर एक दिन भी यूज कर सकते हैं। और पिंपल्स, एक्ने, डार्क स्पॉट्स और झाइयां जल्दी से दूर करने के लिए इसे आप डेली भी यूज कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ऐसे ही कमाल के ब्यूटी प्रोडक्ट्स और beauty tips देखते रहने के लिए यहाँ क्लिक कीजिए।